जय हिंद दोस्तों। दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा कि रविंद्र फौजी ने आप सभी के लिए केस डाला था सुप्रीम कोर्ट में, ताकि आपका जो army का एग्ज़ाम है रुका हुआ पेंडिंग, जो कि दो ढाई साल से आपका एग्ज़ाम नहीं हुआ था, और एयरफोर्स की जो ज्वाइनिंग है रुकी हुई वो भी पेंडिंग है, तो उसके ऊपर दोस्तों उन्होंने केस डाला था। और भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा किस किस ऊपर के किस किस चीज़ के लिए उन्होंने वहाँ पर केस डाला था। तो दोस्तों आपको पता होगा, नहीं पता तो आपको मैं बता देता हूँ कि उन्होंने 28 तारीख को अपने कागज़ वहाँ पर लगा दिए थे सुप्रीम कोर्ट में, जिसका कि आप यहाँ एफिडेविट देख सकते हो। और यहाँ पर आपको 28 तारीख के बाद इन्हें 29 तारीख को यहाँ पर डेट मिल गई थी। डेट मिल गई थी यानी एक डायरी नंबर होता है कि उसके थ्रू आप यहाँ पर केस लड़ सकते हो। जो डायरी नंबर है वो आया है आपका, यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको वन नाइन थ्री एट जीरो। यह डायरी नंबर दोस्तों उनको 29 तारीख को मिला था, 28 तारीख को उन्होंने कागज़ लगा दिया था। तो मैं आपको दोस्तों अब लाइव प्रूफ भी दिखा देता हूँ। ये एफिडेविट दोस्तों उनका 28 तारीख से यहाँ पर आपके कागज़ वागज़ देखिए, यहाँ पर पूरा स्टैम्प विस्टैम्प सब कुछ लगे हुए हैं। आपको मैं अब एक सेकेंड रुकिए, आपको मैं दिखा देता हूँ ऑनलाइन भी। Supreme court supreme court of India दोस्तों, ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया मतलब कि आपकी जो सुप्रीम कोर्ट की ये ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप देख सकते हो। यहाँ पर मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ, यहाँ पर आप चेक करिए कि यहाँ पर लिखा हुआ है केस स्टेटस। तो दोस्तों केस स्टेटस मैं आपको यहाँ पर लेकर चलता हूँ और देखिए दोस्तों यहाँ पर पहले कैप्चर नंबर डाल देते हैं वन फोर नाइन फोर। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ डायरी नंबर लिखा है, जो डायरी नंबर दोस्तों मैंने आपको बताया था वन नाइन थ्री एट जीरो। तो दोस्तों यहाँ पर सबमिट करते हैं, फिर हम सबमिट के बाद दोस्तों आप यहाँ पर चेक कर सकते हो। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है रजिस्टर्ड एक तारीख को दोस्तों यहाँ पर रजिस्टर हो गया था ये। आप यहाँ पर देखिए दोस्तों रजिस्टर्ड एक सात दो हज़ार बाईस। तो दोस्तों एक तारीख को ये रजिस्टर हो गया था, जो कि यहाँ पर आपने जो जिन्होंने केस करा था दोस्तों ये रविंद्र रविंद्र सिंह शेखावत सन ऑफ रूप सिंह शेखावत। तो दोस्तों इन्होंने आपके लिए केस करा था, मतलब जिनका एग्ज़ाम पेंडिंग में था। और यहाँ पर दोस्तों ये अभी तक रजिस्टर्ड हो गया है, लेकिन अभी ये केस आगे चलेगा तो इन्हें डेट दी जाएगी। यहाँ पर अभी आप देख सकते हो पेंडिंग का स्टेटस भी लगाया हुआ है। और जो इनका केस लड़ रहे हैं वो है यहाँ पर शशि किरण दोस्तों आपका ये जो है एडवोकेट है, जो कि इनका केस लड़ेंगे। यहाँ पर इन्होंने जो केस लिया है union of union of India through its secretary ministry of home affair north block New Delhi. Second दोस्तों union of Indian secretary ministry of defence secondary secondary secretary ministry of defence room number two three four south block ministry of defence. और दोस्तों तीसरा इसमें union of Indian secretary department of military affairs secretary department of military affairs south block ministry of defence. दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर कोर्ट फीस भी आपको यहाँ पर सब कुछ दिख जाएगी। यहाँ पर कोर्ट फीस मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर कोर्ट फीस जो है पाँच सौ रुपये दोस्तों यहाँ पर कोर्ट फीस है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इन्होंने जो केस किया था उसका डायरी नंबर मिल गया था। और अब दोस्तों एक केस आपका आगे लड़ेगा, आगे लड़े जाएगा, जिसके हिसाब से दोस्तों आपका जो army का एग्ज़ाम रुका हुआ है वो आपका army का एग्ज़ाम हो सकेगा जब कोर्ट इसे अप्रूव कर देगा, यानी कोर्ट इसे जब हरी झंडी दिखा देगा तो आपका army का एग्ज़ाम भी होगा और जो आपके रुके हुए आपके ज्वाइनिंग लेटर है वो भी आपको हो गए। और दोस्तों जो इन्होंने तीन मांग की है उनके बारे में दोस्तों मैं आपको एक बार बता देता हूँ। लेकिन दोस्तों उससे पहले बताना चाहता हूँ कि अभी तक जो भाई हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो जाकर प्लीज़ SUBSCRIBE कर लेना। यहाँ पर आपको SUBSCRIBE का ऑप्शन है, इसे SUBSCRIBE पर क्लिक करके बेल आइकन को ऑल कर लेना ताकि हम जो भी अपडेट आपके लिए लाए आपको उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो आपके लिए हम ही वीडियो लाते हैं आपकी जानकारी के लिए, तो SUBSCRIBE कर लेना जिस भाई ने अभी तक नहीं किया। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ इन्होंने तीन मांग कौन कौन सी की है। तो दोस्तों पहली मांग के बारे में बात करता हूँ। दोस्तों पहली मांग इन्होंने की है जो कि आपका army का एग्जाम में रुका हुआ दो साल से, यानी इनका 2022 में आपकी ये अग्निवीर की प्रोसेस आया, 2022 से पहले जो भी army एग्जाम रुका हुआ है वो होना चाहिए, वो भी पुरानी भर्तियों के तहत आपको सब कुछ होना चाहिए। और आपका जो रीमेडिकल है वो भी आपका दोस्तों होगा, क्योंकि छः महीने जिसका ज़्यादा हो गया था वो रीमेडिकल होगा। और एयरफोर्स की जो ज्वाइनिंग रुकी हुई थी, रिजल्ट रुका हुआ था दोस्तों, वो क्लियर किया जाए और उन्हें नौकरी दी जाए जैसे पहले आपकी नौकरी होती थी। और दोस्तों जो इनकी तीसरी मांग है, दो आपकी मांग कंप्लीट हो गई, जो तीसरी मांग है इनकी दोस्तों, तीसरी मांग है जो कि आपके क्लर्क हुए, टेक्निकल हो गए, जो कि तेईस साल तक पहले उम्र थी उनकी बढ़ाकर जो भाई पच्चीस के हो गए तो उन्हें दो साल की और छूट दी जाए ताकि वो इसमें देख सके अब जो अग्निवीर है उसकी भी, क्योंकि दोस्तों तेईस साल तो उनकी पहले भी थी और आपको जो तेईस साल जो छूट दी है वो खाली जी डी जी डी के लिए हो गई है, क्योंकि तेईस साल तो दोस्तों आपकी ट्रेड में सॉरी ट्रेडमैन क्लर्क और एस के टी की पहले भी थी, तो इसलिए ट्रेडमैन क्लर्क और एस के टी की पच्चीस साल तक उन्हें उम्र कर दी जाए। दोस्तों इन्होंने तीन मांग यह डाली थी। तो इनका जो कोर्ट में आपका घेरा था केस तो वो वेरीफाइड हो गया, यानी रजिस्टर हो गया है, अब उस पर कार्रवाई होगी। और जैसे ही वो अप्रूव होता है दोस्तों आपको हरी झंडी मिलती है, जैसे ही पेपर का आपको पता लगेगा तो हम आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से ज़रूर बता देंगे। और दोस्तों जिसने अभी तक Telegram Group ज्वाइन नहीं किया तो जाकर ज्वाइन कर लेना, हम आपको और भी बाकी अपडेट वहाँ पर देते रहते हैं। तो दोस्तों Telegram Group आप जाकर ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों आपको मैं सब जानकारी यहाँ पर देता रहूँगा, SUBSCRIBE कर लेना चैनल को, और वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना, उन्हें भी पता लगना चाहिए कि आपका जो army एग्जाम रुका हुआ था और जो केस लड़ा था वो रजिस्टर्ड हो गया था सुप्रीम कोर्ट में। तो ऐसे ही हम आपके लिए जानकारी लाते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।